हेलो एब्रिवन वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करी हूँ मखाना बर्फी की रेस्पी यह देखिए यह खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इसे बनाना बहुत ही असान है तो रेस्पी शुरू करने से पहले नीचे दिए के सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें साथी बैल आइकन को भी क्लिक करें बिल्कुल फ्री है ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं रेस्पी सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे फ्लेम मीडियम रखेंगे इसमें डालेंगे दो मखाना यह 250 ml का कप है वजन से मखाना है 36 क्रैम इन्हें फॉक्सनट या लोटस सीड भी कहते हैं यह हमारे लिए बहुत ही फायदे मंद होते हैं तो इन्हें मीडियम फ्लेम पर 5-6 मिनिट तक रोस्ट करेंगे मैं इन्हें ड्राइ रोस्ट करेंगे आप चाहें तो इन्हें बाद में इन्हें करेंगे करेंगे, तो अब हम सेम कडाई में डालेंगे एक चोटा चमत्फ देसी-घी को मेल्टो से lead देते घी कि रिष्ट करने से इनका फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है। हल्का पिंक कलर आने तक रोस्ट कर लिया हमने इने तो अब हम इने सेम प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं। जिसमें हमने मखाने डाले थे। काजू को और मखाने को बाद में हम ग्राइन करके पाउडर बना लेंगे अब सेम कड़ाई में हम डालेंगे आधा कप डैसिकेटेड कोकोनट जिसे नारियल का बुरादा या कोकोनट पाउडर भी कहते हैं वर्जन से यह 70 ग्रैम है अब लोग फ्लेम पर दो मिनिट तक मैंने इसे रोस्ट कर लिया है तो अब हम इसे एक अलग से बोल में निकाल लेते हैं क्योंकि हमने इसे ग्राइन नी करना है यह देखिए इस तरह से निकाल लेंगे और मखाने को और काजू को मिक्सर जार में डालके ग्राइन कर लेते हैं यह देखिए यह कोकोनट प्राउडर औ मखाने के पाउडर को अलग से रख लेते हैं साइड में अब सेम कड़ाई में हम डालेंगे डेढ़ कच्छा या उबला हुआ आप कोई भी दूद ले सकते हैं यह मैं कच्छा दूद ले रही हूं फुल फैट मिल्क लेंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है बर्फी में इसे बॉइल होने देंगे अच्छे से फ्लेम मेने मीडियम रखे इसमें डालेंगे दो बड़े चमच मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है यह दूद और भी गाढ़ा हो जाएग और बर्फी में खोए जैसा टेस्ट आएगा तो आगर आप नहीं डालना चाते तो दूद को और अच्छे से बॉइल करके से गाढ़ा कर लें यह देखिए दूद में अच्छे से मिक्स हो गया अब हम इसमें आधा चोटा चमच इलाइची पाउडर डालेंगे इससे बहु दूद को भी उबलते हुए तीन-चार मिनट हो चुके हैं और यह काफी गाढ़ा सा हो गया है थोड़ी देर और बॉयल करेंगे इसे थोड़ा सा और रिड्यूज हो के थोड़े कम रेजाइस की क्वांटिटी इसमें 1 थर्ड कप चीनी डालेंगे यह 64 ग्राम है अगर करके कोकोनट पाउडर रखा था वह डालकर इसमें मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत जल्दी दूद को अब्सारब कर लेता है तो हम इसमें मखाने और काजु का पाउडर भी डाल देंगे जिसे हमने ग्राइंड करके अलग से रख दिया था अब मैं स्प अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसमें एक छोटा चमत देशी घी एड़ करेंगे इससे बर्फी का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और इस तरह से इसमें बहुत बढ़िया शाइन भी आ जाएगी यह देखिए अब यह इस तरह से एक डो फॉर्म में आ गया और अच्छे से इस कंटेनर में लगा के गी से कर लिया आप चाहे तो एक श्टीळ की प्लेट भी ले सकते हैं अच्छे से गीरीज कर लें और इस तरह से यह हम इसमें ट्रांसफर कर लेते हैं यह देखिए इस तरह से निकाल लेंगे अब हम क्या करेंगे spatula से evenly spread कर देंगे इस तरह से चारों तरफ और smooth कर लेंगे spatula से इस तरह से ये देखिए ये मैंने अच्छे से smooth कर लिया अब उपर से हम थोड़ी से पिस्ता डालेंगे आप कोई भी dry fruits इसमें काचू या बदाम भी डाल सकते हैं पिस्ता देखने में अच्छा लगता है इसलिए मैं पिस्ता डाल रही हूँ अब अच्छे से spatula से इस तरह से प्रेस कर देंगे ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाती है तो हम इसे counter top पर इस तरह से छोड़ देंगे एक घंटे के लिए ये देखिए एक घंटा हो चुक है बर्फी अच्छे से सेट हो गई है तो इसे बहार निकाल लेते हैं इसे बहार निकाल कर कट कर लेते हैं तो इसे आप चाहिए तो square pieces में कट करें या diamond shape में भी कट कर सकते हैं तो अपनी choice के बड़े चोटे pieces में इसे कट कर लें ये देखिए मैं इसे चोटे-चोटे square pieces में इस तरह से कट कर रहे हूँ ये बहुती बढ़िया बर्फी बनकर तयार होती है और इसे बनाना बहुती असान है और ये देखिए कितनी जल्दी बनकर ये तयार हो गई तो एक piece में निकाल के दिखाती हो ये देखिए ये कितनी बढ़िया बनी है और खाने में ये बहुती टेस्टी होती है तो चलिए इसकी plating कर लेते हैं आपको ये बर्फी की रेस्पी कैसी लगी कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं आप सभी जानते हैं कि मखाने हमारे सेथ के लिए कितने फाइदे मंद हैं और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करते हैं आप जरूर इस रेस्पी को घर पर ट्राई करें ये देखिए बहुती बढ़िया मखाने की बर्फी हमारी बनकर तेयार है आपको ये रेस्पी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएं थैंक्स पर वाचिंग